सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका नया एक और वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम आप लोगों को यूपी स्कॉलरशिप का इन्फॉर्मेशन देंगे। दोस्तों आप लोगों को बता दूं, जो भी जनरल और यहाँ पे SC, ST, OBC, minority के स्टूडेंट हैं, सभी स्टूडेंटों की आज की डेट में स्कॉलरशिप डायरेक्ट उनके बैंक ACCOUNT में आ चुकी है। मेरी खुद की स्कॉलरशिप मेरे बैंक ACCOUNT में आई हुई है। और दोस्तों हम आप लोगों को बता दूं, अगर जो आपने अभी नहीं चेक किया है, आप तुरंत अपना बैंक ACCOUNT को चेक कीजिए, क्योंकि मेरा कोई मैसेज नहीं आया था, बट मेरे ACCOUNT में आ चुकी थी जैसे ही मैंने चेक किया। दोस्तों हम आप लोगों को स्कॉलरशिप यहाँ पे आते हुए आज की डेट में दिखाएंगे। आज है होली, उनतीस तारीख को भी ट्रांसफ़र हो रही है सारे स्टूडेंटों की। सो हम आप लोगों को दिखाऊंगा आप लोगों को चेक कैसे करना है पीएफएमएस पे, हम आप लोगों को बताएंगे सिंपल क्या करना है। आप लोगों को यहाँ पे अपने गूगल पे आ जाना है, एक वेबसाइट सर्च करना है जिसका नाम है पीएफएमएस, ठीक है। ये वेबसाइट जब भी आप अपने गूगल पे सर्च करोगे सो तो यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग जब नीचे आओगे, यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है पीएफएमएस। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोग सिंपल क्लिक करोगे, यहाँ से आप लोग अपना पीएफएमएस पे चेक, जिनका स्कॉलरशिप पीएफएमएस पे शो होता है, ठीक है, उनका सात दिनों के आठ दिनों के अंदर उनके बैंक ACCOUNT में आ जाता है। यहाँ से आप लोग now your payment पे क्लिक करके अपना स्कॉलरशिप देखते हो। जिनका भी पीएफएमएस पे शो होता है उनका सात दिन आठ दिन लगते हैं उनके छात्रवृत्ति उनके बैंक ACCOUNT में आने में, ठीक है। अब जिनका स्कॉलरशिप दोस्तों यहाँ पे जैसे कि सीधे ACCOUNT में आ रहा है, उनका यहाँ पे टाइम नहीं लगता उनके, क्योंकि ACCOUNT में ही आ चुका है। डायरेक्ट आप लोगों का आ रहा है, जो भी स्टूडेंटों को उनका आधार बेस्ड आ रहा है। तो हम आप लोगों को आज की डेट में आधार बेस्ड पेमेंट हम आप लोगों को दिखाएंगे, बहुत सारे यहाँ पे दिखाएंगे। तो आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए और जो चैनल पर नए हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सो आप लोगों को फर्स्ट स्कॉलरशिप दिखाएंगे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे सेकंड आप लोग देख रहे हो, यहाँ पे आप लोगों को फर्स्ट ही मैं दिखा दूँ, यानी कि फर्स्ट आप लोगों को स्कॉलरशिप, ये मेरी ही स्कॉलरशिप है। जैसे हम आप लोगों को बता दूं, मेरे दोस्त की स्कालरशिप आई थी तो उसने हमको फ़ोन किया और बोला कि स्कालरशिप आ चुकी है। मैंने कहा मेरा कोई मैसेज नहीं आया तो मेरी कैसे आ सकती है। तो उसने कहा कि आप अपने ACCOUNT में चेक करिए। तो मैंने जैसे ही ACCOUNT में चेक किया तो मेरा देख सकते हो अड़तीस हज़ार नौ सौ इकतीस रुपये मेरे बैंक ACCOUNT में आ चुका था। अब इसमें स्कॉलरशिप कितनी है, अड़तीस हज़ार एक सौ बावन रुपये।
मेरी छात्रवृत्ति है जो यहाँ पे आई हुई है बीटेक फाइनल ईयर की। और दोस्तों हम आप लोगों को बता दूं, लगभग सेकंड इंस्टॉलमेंट मेरी अभी और आएगी जो पैंसठ और सत्तर हज़ार के बीच में होगी, ठीक है। आप लोग ये मेरी छात्रवृत्ति देख सकते हो और यहाँ पे हम आप लोगों को कोर्स भी बीटेक का फाइनल ईयर का बता चुके हैं, ठीक है। आप अब आप लोगों को यहाँ पे हम सेकंड स्कॉलरशिप आप लोगों को दिखाएंगे, वो भी आप लोगों को देखना है। दोस्तों ये सेकंड स्कॉलरशिप आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ये मेरे ही दोस्त हैं, इनका अभी कुछ समय इनका छात्रवृत्ति आया है जो इन्होंने मैसेज हमको भेजा। जैसा कि आप लोग इनका छात्रवृत्ति देखोगे, इनका हम आप लोगों को दिखा दें, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो जैसा कि आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है। यहाँ पे देखिए इनका जो, अ, बैंक है ये आप लोग देख सकते हो, क्रेडिट ट्रांजैक्शन इनका जो शो हुआ है वो छप्पन हज़ार यहाँ पे छः सौ रुपये उनतीस तारीख की डेट में शो हुआ है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो ट्रांसफ़र अवेलेबल बैलेंस अट्ठावन हज़ार इकतीस रुपये इनका अभी बैंक में है। दोस्तों इनका भी अभी शो हुआ है और आप लोग खुद देख सकते हो। तो ये जनरल कैंडिडेट हैं और ये भी बीटेक फाइनल ईयर से हैं, ठीक है। इनका भी हमारे साथ ही में कोर्स है बीटेक फाइनल ईयर और इनका छप्पन हज़ार छः सौ आया हुआ है। इनकी फुल जनरल की स्कॉलरशिप है, ठीक है। इनका सेकंड इंस्टॉलमेंट अब नहीं आएगा क्योंकि इनका एक ही बार में छप्पन हज़ार छः सौ आ चुका है। अब आप लोगों को हम थर्ड स्कॉलरशिप दिखाएंगे, आप लोगों को यहाँ पे थर्ड स्कॉलरशिप भी हम आप लोगों को यहाँ पे दिखाएंगे, तो आप लोगों को देखना है, पूरा समझना है, ठीक है। तो यहाँ पे अब आप लोगों को हम थर्ड दिखाएंगे। दोस्तों ये आप लोग देख सकते हो थर्ड स्कॉलरशिप, जैसा कि आप लोग इनका देखोगे, हम आप लोगों को दिखा दें। ये स्क्रीनशॉट हम आप लोगों को दिखा रहे हैं इस वजह से क्योंकि पीएफएमएस पे इनका शो नहीं हुआ है, इनका डायरेक्ट इनके ACCOUNT में आया है। दोस्तों इनका स्कॉलरशिप आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे ये भी बीटेक फाइनल ईयर के हैं और इनकी जो छात्रवृत्ति है अड़तीस हज़ार एक सौ तिरानवे रुपये आया हुआ है। ये एससी से है और दोस्तों ये बीटेक फाइनल ईयर से हैं और इनका अड़तीस हज़ार देख सकते हो एक सौ बानवे, एक सौ तिरानवे रुपये आया हुआ है और इनका अवेलेबल बैलेंस इकतालीस हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपये है, ठीक है। तो ये इनका जो सेकंड इंस्टॉलमेंट है वो भी अभी आएगा लगभग पैंसठ हज़ार, क्योंकि ट्यूशन फीस इनका लगभग है नब्बे हज़ार, तो इसलिए इनका पैंसठ हज़ार, जैसे कि एक लाख तीन हज़ार इनका पिछली कक्षा में आया था एक लाख तीन हज़ार दो सौ इक्यासी, ठीक है। वही स्कॉलरशिप इनका इस बार भी दिया जाएगा टोटल करके, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक ही चीज़ बताएंगे, स्टूडेंट घबराए नहीं, जिनका अभी तक नहीं आया है उनका जल्द ही एक आध दो दिन में शो हो जाएगा। लास्ट डेट आपकी पंद्रह अप्रैल है स्कॉलरशिप आने की, तो आप लोग घबराना नहीं है और आप लोगों को चेक करते रहना है, ठीक है। क्योंकि मेरे साथ ऐसा हुआ कि मेरा स्कॉलरशिप आ चुकी थी बट मैंने अपना यहाँ पे कोई भी मैसेज नहीं आया था, डायरेक्ट मेरे बैंक में आई थी, ठीक है। तो मैंने जब गूगल पे चेक किया, गूगल पे हम आप लोगों को दिखा चुके हैं, तब मैंने माना कि मेरी तो स्कालरशिप आ चुकी है, ठीक है। तो आप चेक करिए, अगर जो आप लोगों की आई नहीं है तो ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ चुका। जो चैनल पर नए हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.